भक्तो, हमारी जब उम्र होगी न, पचास, पचास वर्ष, जब हम आपकी उम्र पे आएंगे, आपकी उम्र है लगवग पचास वर्ष, पचपन वर्ष, जब हम आपकी उम्र में आएंगे न, तो हमें लगता है कि आपकी उम्र में आने के बाद, आपकी तरह हम संसार में उल पर जी नहीं रहेंगे हम नहीं चाहते कि हम आपकी तरह धन दौलत में अपने मन को लगा करके अपने यह मानव तन बेकार कर दें ब्यार्च कर दें ये चारोधाम भारत वर्ष की यत्रा भक्तों से मिलना रसिकों से मिलना घर परिवार से मोह ममता हटा करके घर परिवार से मोह त्याग करके बस हरी प्राप्ति के लिए चलना है केवल इश्वर प्राप्ति के लिए एक ही उद्देश हो जब तक लड़कपन है जवानी है जब तक करने योग है ये काम करने का 25 साल तक आपको सास्त्र कहते हैं ब्रह्मचारी रहो 50 साल तक सास्त्र कहते हैं ग्रहस्त रहो 75 तक सास्त्र कहते हैं के वानप्रस्त रहो 75 के बाद 100 साल तक सास्त्र कहते हैं सन्यासी रहो कहते हैं या नहीं मैं अपने मन से कह रहा हूँ क्या चार आस्रम बनाए गए हैं आप चारों को फॉलो क्यों नहीं करते आप केवल ग्रहस्ती लेके बैठ जाते हैं और बढ़ापे तक ग्रहस्ती निभाते हैं आप भगवान को पागल समझ रहे हैं आप भगवान की मर्यादाओं को लांग रहे हैं उन सीमाओं को आप दोहाई दे रहे हैं महराजी ग्रहस्ती तो सबसे स्रेष्ठ है हाँ ग्रहस्ती स्रेष्ठ मैं भी ग्रहस्त हूँ आप की तरफ बेटा बेटी बिवाह दिया काम पूरा अब क्या पड़े हो बच्चे लात मारेंगे घर से तब निकलूगे मन से क्यों नहीं निकल रहे हो लात खाने का इntजा रहा है घर पर कम रहिये जादा से जादा एक माह वरंदा बन रहो एक माह जगनाज पुरी जगनाज पुरी जाओ तो जगनात्पुरी में तो जो भगत लोग खाते हैं न, आप लोग खाते हैं और खाने के बाद पत्तल में धेर सारा फेक देते हैं, वो जूठन खाओ, हम तो जाएंगे अपने जीवने के अंत्र समय में, हाँ, और जाएंगे जगनात्पुरी, क्योंकि चेतन्य ने अंत्यम समय आखिरी के 18 साल जगनात्पुरी में व्यतित किये, और वहां पर महामंत्र का जाप करते थे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे हरे,ze, चेतन्य महाप्रभु, भगवान का चिंतन करते थे भगवान को याद करते थे जगनाच भगवान के मंदर के सामने एक द्वार है आपने देखा होगा जहां गरोन स्तंभ है आपकी द्रश्टी पड़ी स्वागत्य आप सबका जय हो ठीक है मंगल है आपका बैठे जगनाच भगवान के मंदर के सामन अपने गरोण इस्तंभ के सामने की दुवार है उसे दुवार पर खड़े होकर चेतन्य महा प्रभू ने जब पहली भार जगनात पूरी गए थे और पहली बार जगनात भगवान से मिले थे तो वो सबसे पीछे खड़े होकर दुआर पर ऐसे हाथ रख करके और जुक करके भगवान कृष्ण को देख रहे थे जगनाथ भगवान को इतना प्रेम उमडा भगवान के प्रती के जिस पत्थर पर उन्होंने हाथ रखा था उस पत्थर पर उनकी उंगलियां धस गई मतल़ उस प्रेम से वो पत्थर भी पिघल गया आज भी जगनाथ भगवान के मंदर में सामने के द्वार में वो पत्थर है जिस पर आपकी तीनों उंगलियों के निसान बने हैं स्री चेतन्य महाप्रभू की सारी उंगलियों के निसान बने है और जिस पत्थर पर आप खड़े थे उस पत्थर पर भी उनके चरण चिन्ह अंकित हो गए बन गए अब तो और चेतन्य महाप्रभू खाते क्या थे आप लोगों को न सबसे ज़्यादा टेंशन होती है खाने क खाएंगे क्या अरे यह चिडिया होती है ना यह चिडिया भी आप से अच्छी है इतनी चिंता तो वो भी नहीं करती जितनी आप करते हैं करती है उसको पता है कि जिसने जनम दिया है जिसने पेट दिया है वो पेट भरने को अन भी देगा उसे चिडिया को विश्वास बस हम लोग हिचके चाथे जगनाच भगवान के मंदिर में दुनिया की सबसे बड़ी रसोई है जगनाच भगवान की दुनिया की भारत के नहीं पूरे वर्ल पूरी दुनिया की सबसे बड़ी रसोई है जगनाच भगवान की वहां एक दिन में इतना भात बनता है कि लाखों ल लाख नहीं, एक लाख नहीं, लाखों लोग, मतलब 25-50 लाख लोग भी खा सकते हैं, हर रोज, इतनी दाल, इतनी सबजी, इतना भात, वहां रोज बनता, वहां की रसोई कभी कम नहीं पड़ती, आप करोडों लोग चले जाए, एक दिन में कम नहीं पड़ेगी, और कभी देक जाए, जाई अपने आखों से अभी नौजनवरी को हम वहीं थे, हमने सब देखा, भक्तों को भी दिखाया, आप मैंसे भी कुछ भक्त थे वहां क्या, हाँ तो ठाईयों गौन गौन थे, इतने सारे भक्त वहां थे जगनात पुरी, जगनात वहां पर चेतन्य महाप् थे, वो खाते क्या थे, बोले आप लोग जो पतल पे खाकर छोड़ देते हैं ना, वो जाकर के उसी पतल को उठाते थे, और आपका बचा हुआ जूठन खाते थे, किसी ने कहा महाप्रभु जी आप इतने बड़े संत हो, इतने बड़े भगत हो, आप जूठन खा रहे हैं और बन गई, यह दो भगवान के साथ भक्तों की भी, यह प्रशादी बन गई, यह डबल प्रशादी है, उस जूठी पतल को चाटते थे, जेतन्य महाप्रभु, बस मेरी भी एक्षा है, कि मैं आखरी के अंत समय में, जगनाच पुरी में रह करके, और भक्तों का जूठन खाखा करके, और बस हरे राम महामंत्र का जाब करके भगवत प्राप्ती करने का प्रयास करूँगा, आगे हरी ख्षा, वो दर्सन देना, जगनाच भगवान प्रत्यक्ष है, मैं यह नहीं कह सकता कि भगवान मिलेंगे की नहीं, बिहारी जी के सामने खड़े होकर जो कहता है कि भगवान मिलेंगे की नहीं, वो पागल है, अरे भगवान के सामने खड़ा है, और तुझे किस भगवान की चाह रह गई है, वो साक्षात हैं, वो पत्थर के मूर्ती नहीं है, वो प्रत्यक्ष हैं, बस तेरा भाव हो सच्चा, तो वो तुझे गले से भी लगाएंग और अभी हम जगनात पुरी गए थे ना भक्तो, तो मैंने एहसास महसूस किया, मैंने महसूस किया कि भगवान ने मुझे अपना बनाया, अपने गोद में बिठाया, अपना बनाया, भगवान जगनात मेरी गोद में आया और मैं उनके चरणों में था, मैं आपको क्या बता करने की बात ही नहीं है, क्या कहूंगा मैं आपसे, मैंने क्या पाया, मैंने क्या खोया, आपने क्या खोया, वो आप जानते हैं, मैं नहीं जान सकता, हाँ, जगनाज पूरी, जाईए, भक्तों का, आप ये मत सोचिए, देखिए, ये दी हंकार लेकर जाएंगे न, मैं, बाब व्यक्ति ने अहंकार लेकर व्रंदावन में कदम रखा आप बताएए क्या वो भगवान को देखने के योग है ना वो तो अहंकारी है और भगवान अहंकारियों को नहीं भगतो उधव जैसे ज्यानी को भगवान ने ब्रंदा बन केवल इसलिए भेजा किसको प्रैम का रंग चड़ जाए बस